हेलो बच्चो एंड वैलकम टू स्टेडी वित उनिक मैं सुवर सर स्वागत करता हो आपका आप ही के पैर चैनल स्टेडी वित उनिक पर और इस लेक्चर में हम क्वेशन नमबर सिख से लेके तो क्वेशन नमबर टैन तक पूरे कवर करेंगे ठीक है चार कोश्चन है सिर्फ पाचे सिख को पकड़ के कवर कर देंगे पिछले लेक्चर में निकाल भी यह कोशन लेकिन लिया नहीं क्योंकि 20-25 मिनिट से उपर इस चैटर के तो अट-लिस मुझे लेक्चर बनाने नहीं है क्योंकि आप पहले हैं मैं नही नहीं हो मैंने चाहता कि आपको एकड़म से ब आप रोग सकते हो लेक्चर को लेकिन मुझे पता है कि एक लेक्चर को आपने एक पार छोड़ दिया कि उसको कम्प्लीट करने का दिन डायरी एक्जाम के दिना था इसलिए मैं छोटी ही बना रहा हूं के ठीक है चलिए सर बहुत अच्छी से पेचंद है नहीं देखा है मै प्रस्पटिंग सेक्टर बहुत आसान है एक सर्कल है छोड़ो ना यार बनाना यह से एक सर्कल ठीक है जिसमें 25 पाई उसका एरिया है ठीक है तो एरिया अप सर्कल है आपका 25 पाई स्कुएर सेंटिमेटर ओके आगे फाइंड देंड अच्छ आर्क सबस्टेंड अर्क सबस्टेंडिंग एंगल ऑफ फुर्टिफॉर एड़ देंटर ठीक है तो यहां पर कोई वन फुर्टिफॉर का एंगल देरा होगा शायद यह इस तरीके से वन फुर्टिफॉर इंगल छोट रहा है तो आपको निकालना यहां यहीयं कितना है को हम हुआ सान देखो पहले तो हम निया फ़ॉर्मला लगाएंगे अप संकल पाया च्कुर्ण टेटिफाईव पाई इस इक्वाया हरे स्क्वेड फाइब स्क्वेड प्यों प्यों पाई प्यों स्क्वाय प लिख लो चाहो तो, by taking square root on both sides, मैंने shortcut लिखा है, आप पूरा लिखना, btsrobs, by taking square root on both sides, मैं 10th से यह लिख रहा हूँ, ठीक है, मतलब आपको जब मैंने 10th के lecture दिये थे, शायद आपने देखे हो, नहीं देखे हो, ठीक है, तो तब भी मैं लिखता था shortcut, ठीक है, जो देखते थे वो जानते हैं, ठीक है, चल लिए तो आगे चले, ठीक है, अब आगे चलो ना, okay clear है, जहां तक बाते clear हैं नहीं, तो समझ लो पहले, clear है ठीक है, अब मैं आगे चल रहा हूँ बच्चा, okay, that is okay, ठीक है, सर अब आगे क्या को रहा हूँ, तो आगे कुछ नहीं, find area of corresponding sector, इसका area निकालना है, तो area क्या होता है सर, area of sector, area of sector, यहां मैं ए नहीं लिख सकता है, क्योंकि यह मैंना already circle के लिए उस कर दिया, तो even बोल जीता हूँ, या a dash बोल जीता हूँ, कुछ भी बोल सकत ठीक है, अपनी इच्छा, तो वो क्या होता है, theta r square by 2, या 1 by 2 theta r square, यह मैंने आपको पिछले lecture में, starting में 5-10 minutes में, formula radian में कैसे convert किये हैं हमने degree से, और degree में कहां से आये थे, 10 standard में कैसे logic था, यह भी मैंने बताया था, तो वो जारा, पिछला lecture पे 5-10 minutes invest कर लो, अगर यह directly दे तो ठीक है, 5-10 minutes से, वैसे में इसके एक shot भी डाल दूगा, लेकिन फिर भी, shot कब डालू कब नहीं, यह तो नहीं डाल पार, अच्छे से, इसलिए, ठीक है, कोशिश तो पूरी है, लेकिन मर्चो बहुत, सारी चीज़े जो एक साथ करनी होती है, फिर भी अभी डालूँग ठीक है, आपके लिए, कोशिश तो करनी बनती है, मेरे खुद के लिए भी और आपके लिए, तो area of sector, ठीक है, आपने को पता है, 144, तो यह रेडियन में है, बिटा, तो 144, 5 by 180 यही कर लेते हैं, ठीक है, रेडियन में करने के लिए, क्यों 5 by 180 से multiply किया, क्योंकि ठीक है, ठीक 144 डिगरी आपका डिगरी में है, तो इसे अगर रेडियन में खरना है, तो 144 इंटू 5 by 180 और फिर रेडियन ठीक है, और करने के लिए, यहां में डिवैट कर सकता है, कि 12 से 15 पे 12 पे 12 पे गटता है, ज़रू अतनी है से यहां भी काट सकते, ठीक है, यह इंटू 1 by 2 upon 2 यहने 1 ठीक है, और r स्क्वेर, r कितना है भाई, r तो अब है निकला 5 का स्क्वेर, ठीक है, तो 5 का स्क्वेर, ठीक है, अब देखो यह 12 पे, यह 15 पे गटे, देखो यह 12 चाहिए, यह 12 इंटू पाई, अप्वान 15 इंटू 2, यह मल्टिप्लाय में बहुत अच्छा होता है, एक किस ना करते हुए 55 सा तो यह 53 सा 50 ठीक है ठीक है त्री फोर ट्वेल टू टू जा फोर ठीक है यही कि यह काट्टो सा देख ठीक है अब टू पाई टू फाइज टेन तो टैन पाई पर स्क्वेयरहो सेंटेमेटर यह आपका आगया यहाँ पे ईरियाओ सेक्टर क्या ग्लए्ज अज़ेएज टैन पाः स्क्वेयरहींटमीटर ठीक है यह आपका एरियाओ सेक्टर है आपकर आइज खाल है, तो आप यह आरा मस Avoid लिख सकते हो Looking of कर्सपर्णिंग सेक्टर इस टेन स्क्वेर सेंटिम्टर ठीक है एक बार सिफ कल्कुलेशन चेक कर लिया करो बाकी सब्सक्राइब नोट किजिए 1 2 3 ठीक है थोड़ इसी खासी के कारण आपको दिक्कत हो सकती है बाकी तो कुछ नहीं ठीक है अब 7 देखो अगर एक सिक्दम डिलेवंट रहना तो मैं आपको करने को बोलूँगा पहले एक बार 10 सेकंड देखे को फूद करके देखो 1 2 3 दियो को पास्ट करके करके दिखा करो ठीक है अब एक सर्कल है जिसमें रिडिया से 12 ठीक है उसमें AOB 45 है OAB is a sector center at O and if AOB find the difference between the area of OAB and AOB ठीक है तो O is the center O, A, B, AOB ठीक है तो बोलने का थरीका OA, B याने बढ़ावाला और AOB याने छोटा आपने अंदर के अंदर ऐसे बोल रहे हूँ ठीक है तो यह 45 है degrees, ठीक है, find the difference between the area of sector OAB and area of sector AOB, ठीक है, तो AOB का तो बढ़ा है, major sector, उससे बढ़ा है, ठीक है, therefore, let difference of area between sectors BD, D हो जाएगा, चलो D ले ले लेते हैं, तो D is equal to A2 minus A1, A2 इसे बोल रहा हूँ, ठीक है, तो A2 या है कि मैं मुलने से अच्छे, area of sector OAB, area of sector OAB, minus area of sector AOB, ठीक है, तो area क्या होता है, half into area of sector के एक बार formula लिखता हूँ, क्या होता है, area of sector के formula भी बताया था, half into theta R square, ठीक है, चलिए, half into theta R square, ठीक है, अब बहुत यह आसानी से हो जाएगा, half into theta, अब पहले तो यह बड़ा वाला, तो 45 हूँ, तो यह बचा हूँ, एंगल कि इतना red color में, यह 360 minus 45, यह नहीं कितना, 315, 315 degree, ठीक है, तो यहाँ तो हम लिख सकते, 315 into pi by 180, हमें radian में करना है न, इसलिए, ठीक है, into किसका, 12 का square, radius तो same to same हो बच्चा, 12 का square, minus half into 45 into pi by 180 into 12 का square, अब देखो, यह ध्यान से देखना, 12 का square जो ठीक है, वो common निकाल लो, 12 का square common निकाल लो, तो 1 by 2 into 12 का square, अब आराम से, 315, pi by 180, ठीक है, इनका जुगार क्या करना है, तो यह कट जाएगा न, भाई, 45 पे यह, 4 पे गट रहा है, 45 फोर था, हमें मेरी साब से, और यह 315 पे, यह 15 पे गट रहा है, हाँ, 15 into 21, सही है न, और यह 15, 15, 12, ठीक है, तो 21, पाई, चलो, पाई भी common निकाल लो, यह पाई रेंदेदे, 21, pi by 12, माइनस, पाई भाई 4, ठीक है, बहुत ही आसानी से हो जाएगा, पाई भाई 4 और 21, पाई भाई 12, ठीक है, अब यह देखो, यहाँ, यहाँ, 1 by 2 into 12, into 12, in bracket, पाई भी common निकाल लो, मैं तो बहुत तो आसान हो जाएगा, यहाँ देखो, 21 minus, यहाँ मैं उपर नीचे अब, देखो, LCM करने के लिए उपर नीचे 3 से multiply खाना हो, ठीक है, जिससे कि यह जो नीचे वाले 12 यह दिनॉम निटर वाले, उपर नीचे बन गया है, ठीक है, तो यह 3 upon 12, देखो कैसे, 12 बन गया है, एक साथ लिख लिए, दिन 18, 18 by 12, यह देखो, 18 by 12, 12, 5 जा, 60, 12, 6 जा, 72 बराबर, 12, 5, 60, ठीक है, तो 18, 6 जा, अब यह हो जाएगा, 126 में रिखो, सही है न, एक मिनिट, 136 है न, सही है, चलो एक बार करके देखते है, 6, 8, 6 जा, 48, सही है, 48 तो 8, और फिर 4, तो यह 6, 116, 10, एक सवाट, सही है, ठीक है, चलो एक सवाट होगा, एक सवाट, पाई, स्क्वेर, सेंटिमेटर, इतना, डिफरेंसिस है, एरिया, सेक्टर में, ठीक है, समझ गया है, तो 18 से मल्टिप्ला करेंगे, एक बार देख ठीक है, हो गया, नोट करना इसे, 1, 2, 3, सोचने वाली बात क्या थी, यह एक साथ करना, ठीक है, अब बहुत अलग-अलग निकाल कर मत करते बाटना, यह एक साथ लगा के कर देना, कौन सा बढ़ा है, कौन सा चोटा, एक बार देख लाए, एक बार नोट कर लो, आपस, 1, 2 2, 3, अब ळेखे, अगला क्वेश्चन, आप अगला क्वेश्चन देखे, वैसे पिछले क्वेश्चन में ऐख कlection था, देखे, मैं बता देता हूँ, यहाँ ट्राइंगल यहोग भी है, अब यह घर आपको ऐसे समयना था से था यह ऐसे ऐसे भी आ सकता है, मैं अगले इस म एक सरकल है जिसमें O the center, फिर क्या बोला है O center होने के बाद, फिर बोला है कि OPQ is the sector, ओके, OPQ नाम का एक sector है, ओके, और यहां से कॉर्ड बनाना है, ठीक है, और हमें बोलना है find the area enclosed by the dark PQ and chord PQ, तो area, find area enclosed by arc PQ, मतलब area of segment पूछ रहो है न, यह पूछ रहो है, जो मैंने dark किया, ठीक है, यह पूछ रहो है actually and chord PQ, मतलब इसका meaning है, यह chord और arc है, यह arc है, और यह chord है, ठीक है, इसका मेरे पास direct formula है, 10 standard में सीखा है, लेकिन मैं नहीं लगाऊंगा, ठीक है, दिख रहा है कि clear का take meter रहा चक करूँ, ठीक है, मैं direct formula नहीं लगाऊंगा, मैं method wise जाओंगा, ठीक है, जिससे कि आपको अच्छी से समझे, ठीक है, इसमें आगा करना है, आपको सबसे पहले एक इसमें, इस तरीके से एक height बना लेनी है, ठीक है और यहां से बना लेते हैं, देखो, जड़ा यहां से बना लेते हैं, ऐसे height, ठीक है, यह इस triangle की height है, यह edge बोल देता हो, मैंसे क्या बोल देता हो, edge ठीक है, अब ध्यान देना, मेरे बातों पर सिप ध्यान देना हो जागा, ठीक है, पहले तो area of sector निकाल लेते हैं, मतलब opq सेक्टर का एडिया ठीक है और ठीटा दिया हुआ है 30 तो बहुत आसां ठीक है देखो एडिया ऑफ सेक्टर ओ पी क्यू इस इक्वल टू खीटा आर स्क्वेर बाय टू तो खीटा कितना है 30 इंटू पाय बाय वन इटी जो कि हम रेडियन में कर रहे हैं आर कितना है 15 रेडियस तो 15 है तो बच्चा टेंचन ही नहीं है 15 का स्क्वेर तो अब देखो 36 जा 180 ठीक है तो यह पाय इंटू 15 इंटू 15 अपान 6 3 2 जा 6 3 5 जा 15 3 5 जा 15 ठीक है हो गया तो यहाँ देखो 75 बाय 2 पाय ठीक है और यह हो गया स्क्वेर सिंटीमेटर ठीक है ना समझ गया 15 5 सा 75 सही है ना 75 जा पाय बाय 2 75 बाय 2 75 पाय बाय 2 ओके टीमेन अब हम आगे यहां निकालेंगे एरिया इन्क्रोजबाय आप पिक्यू अन्कॉप पिक्यूश के पहले यह अंदर जो ट्रेंगल है उपिक्यूश उसका एरिया निकालना पढ़े है तो एरिया औफ triangle OPQ is equal to half into base into height, ठीक है, तो half into base कितना है उसका देखो, base उसका OQ है फिलार, ठीक है, जो की 15 है, जो की radius है, अब हाइड की बाद जब आए कि ना, साइन थर्टी, अगर मैं यहां लिखो, यह यहां कर रहा हूँ, देखो, साइन थर्टी is equal to opposite H upon happiness, क्योंकि यह तो 90 है ना, तो happiness यह OP upon OP, therefore, H आपका क्या हो गया है आपे, H is equal to OP sin 30, एक मिनिट ज़रा मैं अच्छे से लिखो, H आपका हो गया, OP sin 30, H आपका हो गया, OP sin 30, आए, एक मिनिट, H आपका हो गया, OP sin 30, ठीक है, तो देखो, H कितना हो गया, OP sin 30, ठीक है, OP sin 30, ओके, OP sin 30, clear, देखो, opposite upon happiness, तो happiness तो गया है ना, क्योंकि 90 तो गया है, इसलिए, ठीक है, OP कितना है, 15, sin 30 कितना है, 1 by 2 होता है, ठीक है, तो half into OQ कितना है बच्छा, OQ आपका है यहापे, दिया है ना, 15, ठीक है, इन्टू OP कितना है बच्छा है, OP आपका यहाँ है, 15, इन्टू 1 by 2, तो अब आराम से 225 upon 4 square centimeter, यह आपका area of triangle आचुका है, ठीक है, अब अब आगे, अब देखो, therefore required area, आप मैं उसको required area बोल रहा हूँ, ठीक है, आप अच्छे से पूरा लिखना, मैं required area बोल रहा हूँ, जो कि यह है, ठीक है, आपको यह ही लिखना है, मैं required area बोल रहा हूँ, ठीक है, shortcut, तो यह हो जाएगा, यह तो obviously छोटा है उससे, तो 75 by 2 pi, 75 by 2 into pi minus 225 by 4, ठीक है, तो यह उपर निचे 4 से करोगे, तो यह हो जाएगा, 150, देखो, यह उपर निचे 4 बना रहा हूँ, pi minus 225 upon 4, मैंने LCM लिया है, इसको उपर निचे 2 से multiply किया, यह 150 बन गया, यह 4 बन गया, ठीक है, तो 7 में आगा, ठीक है, अब यहाँ, आराम से आप 150 into 3.14 कर देना, minus 225 upon 4, तो अब यहाँ, अब आपके हाथो बच्चो, यहाँ से, calculation करके answer आपका square centimeter में आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो note कीजिए इतना, मेरा काम था, concept समझाना, वो मैंने आपको समझा दिया, कि क्या करना, सबसे पहले area of sector, फिर area of triangle, और वो area of triangle निकालना है, सबसे जाद अदिमाख वाला थाम है, यहाँ बच्चे फस्ते थे 10th standard में, यहाँ एक formula होता था था, वो छोड़ो अब area of segment के नाम से, इसे segment बोलते थे हम अब तब, 10th में segment बोला था इसे, यहाँ बोला गया है कि between arc and quad, तो ही बात होगे, ठीक है, चलिए, note कीजिए, 1, 2, 3, इस question को एक बार देखना नहीं समझा दो वापस, ठीक है, चलिए, अब देखिए question number 11, अब यह आपके लिए बनावा question है, ठीक है, sector बोला गया, उन्होंने 20, मतलब यह पूरा जो perimeter यह, पूरा, यह पूरा, यह इतना, ठीक है, चलिए, red color से mark करता, आपको नहीं समझेगा, शाहरे से, एक minute, यह देखो, यह, यह red वाला 20 दिया गया, ठीक है, फिर क्या बोल रहे हो, area of circle is 25, ठीक है, area of circle is 25 से, पाई, तो area of circle is pi r square, ठीक है, therefore 25 is equal to pi r square, 25 pi है हो, sorry, pi r square, ठीक है, 25 pi square cm, ठीक है, area of circle, pi pi है, तो r 5 cm, ठीक है, बस simple by, ठीक है, square root on both set, ठीक है, समझ गया, यह तक, बहुत आसान है, अब यह 25, अब यह 20 है, कितना क्या बोल लग है, perimeter, तो यह पूरा red वाला 20 है, इसका meaning क्या हो गया, कि radius, 5, 5 है, तो therefore, length of arc, s is equal to, यह इसे लिख सकते है, perimeter of sector, perimeter of sector, is equal to, यह वाला, r plus r plus s, length of quad, यह 5, यह 5, यह 5, यह 5, प्लस 5, यह s है, तो s कितना हो गया, आपका, यह तो निखालना है, आपको, length of arc, यह तो length of arc निकालोगे, तो area of sector, आप से निखल जाएगा, ठीक है, तो परिमेटर कितना है, 20, sector का, ठीक है, तो यह s है, क्या, s नहीं समझ रहा है, तो यह लिखता हो, s, ठीक है, length of arc है, ठीक है, length of arc into radius upon 2, ठीक है, आराम से हो जाता है, ठीक है, तो देखो, अब वहाँ से मैं आपको connect करता हो, देखो, s का formula क्या था, r theta length of arc का, और area of sector का formula क्या था, देखो, theta r square by 2, तो यहां से देखो, theta r into r upon 2 कर सकते, तो theta r का मिनीगी तो ऐसा हो रहा है, तो यहां, s into r by 2 लिख सकता हो, मैं, तो यह थोड़ा सा observe करना, observe this, observe इन चीजों को observe करना, यह थोड़ा मैं detail में बता देता हो, ठीक है, offline जैसा है, प्रैक्स्पिजान साब कर, ठीक है, चलिए, देखते हैं आप, तो area is equal to s into r by 2, s थोड़ा मैं s निकालता हो, जिससे के आपको समझे, s into r by 2, l भी लिख सकते थे, अब टेक्स्पुक में sdi है, इसलिए, 10 into 5 cm, ठीक है, 5 upon 2, तो यह 2 5, 25 square cm, यह आगया आपका area of sector, ठीक है, यह आपका आगया area of sector, clear, कोई दिक्कत, एक बार दर यह से चेक करना, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है, इसे note करते समया, एक बार calculation चेक करना, ठीक है, note किजिए, 1, 2 and 3, तो note कर लिए बच्चों, छलिए, अब चलते हैं, अगले question के, और question number 12, इसमें क्या है, देखिए, the perimeter of the sector of a circle of area 64 by find area of sector, बहुत आसान है, यह पिछले question जैसा है, same as question number 9, तो यह आपको मेरे दरफ से हुमभा कह ठीक है, बिल्कुल same है, देखो, क्या बोला गया, the perimeter of a sector, पूरा वैसी देखो, पूरा वैसी मसाला दिया हुआ है, area भी दिया हुआ है, same, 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 तो इसे जरा आप करना, तो मिलते हैं, अगले lecture में, पढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे, second chapter लाओंगा, मैं इसके बात, दोनों trigonometry साथ में कावर कराओंगा, complex number simultaneous ने कराओंगा, इसके साथ हो गया, तो वरना हालक से करना तो हुआ है, उसके बाद, तो trigonometry में मिसमत करना एक भी lecture, मैं भी continue में lecture बनाओंगा, trigonometry है, क्योंकि trigonometry is the heart of maths, ठीक है, वो अगर आगया, तो बहुत सी चीज़ा आजाएगी, integration, differentiation, limit, हर जगा यूज़ होता है, उसका, physics में तक यूज़ होता है, ठीक है, तो मिलते हैं अगले lecture में, पढ़ते रहें, आगया पढ़ते रहें, जै हिंद, जै भारत!